ये जो चुनाव हो रहा है नरेंद्र मोदी जी इस चुनाव में मैच फिक्सिंग करने की कोशिश कर रहे हैं ये जो उनका 400 सीट का नारा है ये बिना EVM के बिना मैच फिक्सिंग के बिना सोशल मीडिया और प्रेस पर दबाव डाल कर खरीद कर ये 180 पार नहीं होने जा रहा है सब मिलाकर सारा का सारा जो हमारे resources है bank account बंद कर दिये गए तो ये कैसा चुनाव हो रहा है नेताओं को धंकाये जाता है पैसे देकर सरकारों को गिराये जाता है नेताओं को जेल में डाला जाता है केजरिवाल जी को सोरें जी को ये पूरी की पूरी match fixing करने की कोशिश की ज रहे हैं ये match fixing नरेंद्र मोदी और हिंदुस्तान के 3-4 सबसे बड़े अरब पती मिलकर कर रहे हैं आप चाहते हो कि विपक्ष चुनाव ना लड़ पाए और इसलिए आपने Congress Party के bank account रद किये ये चुनाव वोट वाला चुनाव नहीं है ये चुनाव हिंदुस्तान को बच वरिषनेता खारगे जी सोन्या जी शरतपवार जी भगवंत मान जी चंपा सोरें जी अखिलेश यादव जी एजेश्वी यादव जी सीताराम यचूरी जी फरूक अब्दुल्ला जी दी राजा जी भटचारिया जी महबूबा मुफ्ती जी डेरेको ब्रायन जी कलपना सोरें जी तृची सिल्वा जी सुनीता केजरिवाल जी देवराजा जी तिरू टोल जी खोरूम अनिस ओमर जी और स्टेज से मैं केजरिवाल जी और सोरें जी कभी नाम लेना चाहता हूँ क्यों आज यहाँ है नहीं मगर दिल में हम सब एक साथ कड़े हैं भाई और बहनों इंडिया घटबंदन के कार्य करता हूँ आप सब का यहाँ बहुत बहुत स्वागत नमस्कार कि आज कल कि आई पील के मैच चल रहे हैं देखते हो आप लोग मैच फिक्सिंग शब सुनाएं आपने सुनाएं जब बैमानी से एंपायर पर दबाव डाल कर प्लेयर को खरीद कर कैप्टन को धरा कर मैच जीता जाता है क्रिकेट में उसको मैच फिक्सिंग कहा जाता है हमारे सामने लोग सबाग चुनाओ है एंपायर किस ने चुने नरेंद्र मोदी ने हमारे टीम में से मैच शुरू होने से पहले दो खिलारियों को अरेस्ट करके अंदर कर दिया तो भाईयों और बहनों यह जो चुनाओ हो रहा है नरेंद्र मोदी जी इस चुनाओं में मैच फिक्सिंग करने की कोशिश कर रहे है यह जो उनका 400 सीट का नारा है यह बिना EVM के बिना मैच फिक्सिंग के बिना सोशल मीडिया और प्रेस पर दबाव डाल कर खरीद कर यह 180 पार नहीं होने जा रहा है सब मिलाकर आप देखिए कॉंग्रेस पार्टी विपक्ष की सबसे बड़ी पार्टी है हमारे सारे के सारे बैंक अकाउंट बैंक अकाउंट बंद कर दिये गए है चुनाओं के बीच में देश की सबसे बड़ी ओपोजिशन की पार्टी के सारे के सारे अकाउंट बंद कर दिये हमें कैम्पेण चलाना है हमें लोगों को प्रदेशों में भेजना है पोस्टर लगवाने है सारा का सारा जो हमारे रिसॉर्सेज है बैंक अकाउंट बंद कर दिये गए तो ये कैसा चुनाओं हो रहा है नेताओं को धमकाये जाता है पैसे देकर सरकारों को गिराये जाता है नेताओं को जेल में डाला जाता है केजरिवाल जी को सोरें जी को ये पूरी की पूरी मैच फिक्सिंग करने की कोशिश की जा रही है और ये मैच फिक्सिंग सिर्फ नरेंद्र मोदी नहीं कर रहे है यह match fixing नरेंद्र मोदी और हिंदुस्तान के 3-4 सबसे बड़े अरब पती मिलकर कर रहे है यह सच्चा ही है और यह match fixing क्यों हो रही है भाईओ और बेहनों इसका सिर्फ एक लक्ष है कि हिंदुस्तान का सम्विधान जिसने इस देश के गरीब लोगों को अविश्य दिया सपने देखने का हक दिया उस सम्विधान को हिंदुस्तान के गरीब जनता से के हाथ से छीनने के लिए ये मैच फिक्सिंग की जारी है और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जिस दिन ये सम्विधान खतम हो गया उस दिन ये हिंदुस्तान नहीं बचेगा इसको पुलीस से हमकी से नहीं चला जा सकता है ये जो सम्विधान है हिंदुस्तान की जंता की अवाज है हिंदुस्तान के दिल की धड़कन है इसको जिस दिन खतम कर दिया गया उस दिन यहाँ पे हिंदुस्तान नहीं बचेगा अलग-अलग स्टेट हो जाएंगे हिंदुस्तान नहीं बचेगा यही इनका लक्ष है यह सोचते हैं कि सम्विधान के बिना कमका कर करा कर पुलीस, सीबी आई, इडी इन कंटैक्स डिपार्ट्पन चला के साथ देश चलाया जा सकता है यह सोचते हैं मीडिया के बिना एज चलाया जा सकता है आप मीडिया को खरीच सकते हो आप मीडिया को दबा सकते हो आप मीडिया के रिपोर्टर्स का मुँ बंद कर सकते हो मगर आप हिंदुस्तान की आवाज को नहीं दबा सकते हो इस आवाज को कोई नहीं दबा सकता दुनिया में कोई ताकत नहीं है जो इस अवाज को दबा सकती है भाईों और बेनों बीजेपी के एंपी ने कहा कि जैसे ही हम चुनाव जीतेंगे मैच फिक्स करके 400 सीटे जीतेंगे वैसे ही हम सम्विधान को बदल देंगे सम्विधान को रद कर देंगे यह ऐसे ही नहीं बोला गया यह टेस्ट करने के लिए आईडिया टेस्ट करने के लिए बीजेपी के एंपी ने बोला है यह लड़ाई सम्विधान को बचाने के लड़ाई है जैसे अकिलेश जी ने कहा समिधान चला जाएगा गरीबों के हक चले जाएंगे आरक्षन चला जाएगा और जो आपका धन है गरीबों का धन है किसानों का धन है मजदूरों का धन है वो पांच छे लोगों के हाथ में चला जाएगा नोट बंदी की GST लागू किया मुझे बताईए GST से नोट बंदी से किस गरीब यक्ति को फाइदा हुआ किस चोटे दुकानदार को फाइदा हुआ किस किसान को फाइदा हुआ किस बेरोजगार युवा को फाइदा हुआ किसी को नहीं 40 साल से सबसे ज़्यादा बेरोजगारी हिंदुस्तान में आज है एक परसेंट लोगों के पास हिंदुस्तान का पूरा का पूरा धन 25 लोग है जितना धन उतने उनके हाथ में है उतना ही धन 70 करोड लोगों के हाथ में है यह सन्विधान को क्यों मिटाना चाहते है क्योंकि आपका धन जो है आपसे चीनना चाहते है मैंने जाती चंगर्ना की बात की किसानों के MSP की बात की युवाओं को रोजगार देने की बात की यही देश के सामने सबसे बड़े मुद्दे है मगर एक बात याद रखिए अगर आप लोगों ने पूरे दम से वोट नहीं दिया तो इनकी मैच फिक्सिंग काम्याब हो जाएगी यह भूलिये मत और जिस दिन मैच फिक्सिंग काम्याब हो गई उस दिन आपका सम्विधान हमारा सम्विधान खतम हो जाएगा जिस दिन सम्विधान खतम हो गया उस दिन हिंदुस्तान के दिल पर एक बहुत बड़ी चोट लगेगी तो यह जो चुनाओ है यह चुनाओ कोई मामुली चुनाओ नहीं है यह चुनाओ हिंदुस्तान को बचाने का सम्विधान को बचाने का और जो गरीबों का हक है किसानों का हक है पिछड़े वर्गों का दलितों का आदिवासियों का गरीब जेनरल कास के लोगों का हक है उसको बचाने का हक है उसको बचाने का चुनाओ है यह बात आप याद रखिए क्योंकि अगर यह चुनाओ जहां मैच फिक्सिंग की जा रही है वो पूरे देश को दिख रहा है बीजेपी के लोग कह रहे है कल मेंसे एक व्यक्ति मिलने आया मुझे कहता है मैं ट्रेन से आया मेरे साथ बीजेपी के कार्यकरता बैठे थे उन्होंने कहा कि कुछ ना कुछ गड़बड है यह सचाई है एलेक्शन कमिशन के लोगों को नरेंद्र मोदीजी ने बठाया दो नेताओं को दो चीफ मिनिस्टरों को जेल में डाला चुनाओ से कुछ ही महीने पहले अगर डालना था तो छे महीने बाद डाल देते छे महीने पहले डाल देते नई चुनाओ से दो तीन महीने पहले तो चीफ मिनिस्टर को डालना था आपने हमारे बैंक अकाउंट बंद किये बैंक अकाउंट बंद करने थे शे महीने पहले करते एक साल पहले करते शे महीने बाद करते कोई फरक नहीं पड़ता आप चाहते हो कि विपक्ष चुनाओं ना लड़ पाए और इसलिए आपने कॉंग्रेस पार्टी के बैंक अकाउंट रद किये आपने एलेक्शन कमिशन में अपने लोग बैठाए आप जुडिशिरी पे दबाव डाल रहे हो क्योंकि आप चाहते हो कि मैच फिक्स हो समधान रद किया जाए और आप सत्ता में रहो मगर भाई और बेहनों मैं सच बोलता हूं और मेरे बात आप अच्छे तरह सुन लो अगर हिंदुस्तान में मैच फिक्सिंग का चुनाओ बीजेपी जीते और उसके बाद सविधान को उन्होंने बदला तो इस पूरे देश में आग लगने जा रही है जो मैंने कहा याद रखो ये देश नहीं बचेगा ये चुनाओ ये चुनाओ वोट वाला चुनाओ नहीं है ये चुनाओ हिंदुस्तान को बचाने वाला चुनाओ है सम्विधान की रख्षा वाला चुनाओ है तन्यवाज जहिद निशनल दस्तक की आपसे गुजारिस है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो निशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेट कलर के सब्सक्राइब बटन को दवाएं फिर बेल आइकन की घंटी दवाएं निशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत जरूरी है कि हर ख़बर को शेर करें लाइक करें कमेंट जरूर करें